अनाखव एंजन में आप सभी का स्वागत है तो आज मैं बनाने वाली हूं मसाला चिकन बिल्कुल ही धावा इस्टाइल बहुत ही टेस्टी बहुत ही यम्मी और बनाने के बाद आप लोग भी बताईएगा कैसा बना है और कांस बॉक्स में जरूर लिखिए मेरे वीडियो को तो चलिए स्टाट करते हैं बनाना मसाला चिकन तो यह चिकन लिए अच्छे से धो के लिए चिकन को और कराई को गरम होने के लिए श्लोग गास पर रख दिए तो पहले चिकन में हम लोग थोड़ा थोड़ा मसाला निक्स कर लेंगे तो यह आदा चमाच धन्या पाड़र आदा चमाच जीरा पाड़र आदा चमाच मिर्ची पाड़र एक चुटखी हल्थी एक चमाच अद्रक लेषन का पेस्ट थोड़ा दे देती हूँ दही दे देती हूं दो इस्पून भर के इसमें बस पूरा सा नमक आधा चमज नमक डालती हूं तो सबको मिक्स कर लेकिती हूं पहले काणाके अंचमज करने अछाहे। नमक टालती है контр之 नमक आधा मिक्स कर ली हूं अच्छे से मिक्स हो गया है में तेल डाल देती हूं तो पहले हम लोग इस चिकन को फ्राइ करनूंगा तेल में तेल डाल दी तेल को अच्छे से घरम होण हुआ करें चीकन के कराई में ठाव दिए तेल को निला देती हम तो सब जंगा तो चीकन को चीपकेगा नहीं कराई मारा तेल के अधिए अगम ऑट्ड़ा तेल बिल्कुल अच्छे से गरम हो गया है तो अभी इसमें मैं गैस को थोड़ा स्लो कर देती हूं और ये चिकन को डाल के फ्राइ कर लो पानी नीखे होने ही राले है तो चीकन हलका फ्राइ हो गया है तो गयास को बन करके विल्का निकल लेंगे पहला प्लेट निकाल लेंगे पहला है और फ्राय निकाल लेती हूँ और जब प्यास फ्राय हो जाएगा तो बाद में इसको डालोगी उपर से करहाई में तेल करने क्लिए निकाल लेती हूँ प्रणाइ को दिल देखें तो अब पर से डाल देंगे को ने पर अब तो यही करही में वाप़िस बना थे चिकन डाले, जया लेटिए को गरम होने देती हूं तो अब इसमें दाल देंगे करही गरम हो गया है तो तेल थोड़ा मतलब ज्यादा नहीं डालती हूं क्या वो जो अभी निकाली हो तुसमें भी बहुत तेल है तो फिर वो भी उपर से डाल दूँगे बस अलवगरा फ्राइ करने के टाइम में तो तेल बहुत हो जाएगा इसके लिए अभी दो बरे चमस तेल डाली हूं इसक को फलका शलाज हो ले देती हूं जाल हो गया है तो इसमें एकटे ह יודע दो बरे बाए बासिद नंगे धीप्याज फ्राइ अनोम तक हम प्या बरम करने के श्रुच्ट करते हो तो मैं आ इसाधों चुप्याज को फ्राइब नहीं से क्याती हूं आपारी जबारे नहीं प्याज यह दोने को पीस लेती हों, तो इसी के ग्यी बचल लिए तो फिल्टा पीस लेंगे प्याज और टामाटव पीस ली हूँ इसको निकाल लेते है अब हमारा प्याज भी ये फ्राइ हो गया है तो इसमे आपी सभी मसालेकों डालेंगे तो पहले यह प्याज और थमाटर के डाल देती हूँ, पिर अग्राफ लोचन, मेर्ची पॉडर, एक बड़ा चम्मच, हल्पी पॉडर, धनिया पॉडर, और यह जीरा पॉडर, अधन्म अधन्म सुडर, भी थोड़ा फ्री कर लेंगे अच्छे से, जी अधन्म मसाल्णा अभी आदाma फ्रै धन्म पॉरा होए... तो बड़ा हों देती हूँ, तो तो इसमें चल्डी vigए, कित्मा त्यल थोसों कभानित, मेर्चाज अधन्म अग्रमाड़स 전े, मैसाल सीर्डि कि अब ये खुश्बू देखके तो मैं स्फिफ एक बात कैसे चुट भले नीचे चिकन दिख रहे हैं तो इसका मदल चिकन यह आप बना रहे होंगे तो नहीं देखा है बड़ जो लग लाकी देते ने जब वो सोफ करते तो ऐसे ही कुछ रहते हैं आप कर दो दो तो देखिए मसाला कितना तेल दिखने लगा पर पहले क्या सुखा सुखा दिक रहाता है अभी ओ ढाली तो इतना तेल दे लोगया मसाला भी 2 दिन और रस्काइ कर लेका है अब ममी का हमेशे जब ममी कुछ बनाती तो मैं आती तो आभी आदध होगई गरम असाला टमैटो प्यूरी जब ममी डालती याद हो चुका है तो हमेशे प्याज ब्राउन करना तेल डालना गरम होने देना अब इसमें नमक डाल देती हूं तो फ्राइ करने के ताइम में बस इसलिए भी थोड़ा कम डालेंगे मामी का टाइलाग याद हो चुका है मैं जितना लगेगा उतना डाल रही हूं नमक स्वाथ की साब से नमक डाल दी तो बच दो मिनट फ्राइ कर लेती हूं मसाला देखे मसाले कलर कितना अला फ्राइ होगे अच्छे से दो मिनट और फ्र में अच्छा से चिकन राधी और देंगे उसको डाल डखोवी और फिर इसे को मिला लेती हूं अच्छो से चिकन और अच्छा होरा है आज में ओ प्सक्राय स्वाँ क्रुंग ईूपर रहे हैं इस पर दूब Chrousam तो इसको भी पाने डालोगे तो देखिए चिकन अच्छे से फ्राइ हो गया है कलर भी बहुत ही अच्छा आया है तो अभी इसमें क्या देखिए तेल भी छोड़ा है मसाला भी है बढ़के पानी ज्यादा है तो इसमें देखिए कटोड़ी में मतलब आधा से भी कम पानी ली हूँ और इसको में डाल दे रहे हैं इतना पानी में ही अब इसको सिजा लेंगे लोक्स टेस्टी इसमें ही इसको पकने दे देंगे तो क्या मतलब इसको आप चपाति के साथ पराठी के साथ खाए यह इतना अच्छा इतना टेस्टी लगेगा ना पूछो मत तो इसको अभी ढखकल से ढख देती हूं और ग्यास को बिल्कुल स्लो कर दोंगी तो उसमें यह इतना ग्रेवी में ही वो पक जाएगा बस इतना ही नहीं हां उसको सीज़ पकने दो अच्छे से बाद में तुमको टेस्ट करने का मन कर रहा है तो थोड़ा अब भी पान जाले तो अब रहा उबलने दो थोड़ा सा पान्स मिन बाद में जब हुआ ना तो देती हूं तो चिकन को एक बार देख लेते हैं शीज़ा कि वाओ कि इतना अच्छी कुछ बो आ रही है एस बटर डाले है बटर दॉर बटर पढ़ lobber ॥ो परदूर चोड़ करना है है तो इसकी में भीonne हैं तो कि वी मिट किवीं अदुब मासाला है यह जू रहे हूं हम ऑना जो गरम मसाला के ज़ल पर भाप मैं तो बनाती हूं देख्या पार पुरहनाने डिश लगता है अर्रहा हमे बहृ बनारी होगी वही खाएंगे बढ़ लों आऒगा तसी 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 अचा दिख रहा है चाल लेसके साथ अगर सेजवन डिदैन जप्राइ डिदैन तुम्हारी आंजल कैसी है उस सोड़े से चोट लग गई है मेरी दूसरी बढ़ने उसे माल दिया ना अरी बढ़ भी इसकी है बहुत लराई करती है उचार है ना वह दो तो मतलब ट्विंकल और आंजल इतनी लराई करती है ना दोनों सुबह आप कभी मैं आपको कभी दिखा इतना आवाज भी करती है सुबह 6 बजाना तुसका आवाज चलू और इतना लडाई करती है नहीं है तो कभी मुझे बोलती है मुझे दूसरे को मारी डालेंगे लगते हैं मैं तो अभी नहीं करती है क्योंकि मेरे उननें क्लासेज रहते सुबह से दो पैर तक तो मम्मी कर और तो व्यूकर देते हैं तो पापा कर देते हैं वहाख किया दो इजन वाजर कंशर दोना तो एक उरकी मैं तो क्लासेज़िश तो बर्स को भी साφ शपायी उसकी बहुत काव रहती है उसकी भी बर्स बहुत जादा तो अभी वा एंजल अभी मैं वह सो एक है और दो तीन बार उसको चेख कर रही कैसे थोरे ना फॉर्ट के पास लगे ना छोट थोरे लग गया इतनल से मारेते कि पचाड़े को मेरी एक बड़ इसका नाम टुइंकल ए मम्मी ना बताया था उसीने पार मार दिया उसको बड़ागा इसको लड़ रहे थे एक इन्सान के बरावर है चारो बहुत देखवाल उनकी भी बहुत देखवाल बहुत केर करना परता है बट अच्छा लगता है वह खेलती है देखो उसकी आवाज चलो देखते है चिकन मेरी बशक्ति करते हैं चिकन बन के रेडिया है अपने घर को हॉटर में क्रिएट करते हैं अपने ंगल को अपने बुद्ध करे के लिगा ज्गादे देतें केंडलाइट डिनर एक पर अपने वीवर्स को दिखाएंगे बिल्कुल बट उसमें नॉनवेच खाएंगे चिकन काएंगे फिशनी खाएंगे पिकास काटा रगता है तो चिकन हमारा रेडी हो गया है तो इसको बंद कर लेती हूं पहले प्लेटिंग निकाल लू थोरा प्ले तो इसको प्लेट में अच्छे से निकाल लेती हूं फिर मेरी लड़की को टेस्ट करना है उसको टेस्ट करने देती हूं मतला ने बनाया ना तो बच्चे खाते हैं तो बहुत खुसी होती है यह क्या फिश नहीं खाती है चिकन खाती है फिर और मटन वगरा बनाओ तो बिल बताएगी वामा कैसा बना है तो आपको भी लगे कहा अच्छा है कैसा है लेट सेस्ट काई मैं यौला पीस लेती हूँ ये ना मुझो सॉफ्ट पीस होते है ना मैं खाती मुष्ली जादा काई खा अच्छा जगरम है सो लेट सेस्ट अजगे के तेस्ट कैसा बता हूँ ना मैं यौला तो मैं खान रहा हूँ खाता हूँ अगर तेस्ट कैसा है बता हूँ आपको 10 out of 10 मिलने चाहिए और आपकी परिश्रम के साफ से हैं मुझे तो बहुत अच्छे पर लगा सो जख लोग आप लोग भी सो ममी की राने को लाइक सब्सक्राइब कमेंस जरूर करें तो अब हम मिलेंगे नएस वीडियो में ममी के तब तक के लिए बाइए